यह वो खबर है हैं जो हम सभी आए दिन सुनते रहते हैं लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर ऐसा क्यों होता है कि आप जानते हैं कि आकाशिय बिजली हमारी देश की सबसे बड़ी आपदा है हर दिन हमारे आसपास कई लोग इसका शिकार हो रहे हैं तो खुद की सुरक्षा और दूस चाहिए और क्या नहीं आपने अकसर यह देखा होगा कि जैसे जैसे मौनसून पास आता है वैसे वैसे आकाशिय बिजली गिरने से लोगों की मौत होने की ऐसी खबरे भी बढ़ने लगती है और बिजली गिरने से भारत में होने वाली मौतों का आंकड़ा बेहत चौकाने जहां अमेरिका में बिजली गिरने से साल में केवल 45 लोगों की मौत होती है वहीं हर साल आकाशिय बिजली गिरने से भारत में 2000-500 लोगों की जान जाती है और इनमें से ज्यादा तर ग्रामीन इलाकों में होती है हर साल बिजली गिरने से होने वाली मौतों में 96 प्रतिशत ग्रामीन शेत्रों में दर्ज की जाती है जब आसमान में बादल चाय होते हैं तो उसमें मौझूद पानी के छोटे-छोटे कंड हवा की रगड के कारण चार्जड हो जाते हैं कुछ बादलों पर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है तो कुछ पर नेगिटिव चार्ज जब ये दोनों तरहा के चार्ज बादल में मिलते हैं तो उनके मिलने से लाखों वोल्ट की बिजली पैदा होती है जब चार्जड बादल किसी उचे पेड या बिल्डिंग के पास से गुजरता है तो उसके चार्ज के खिलाफ बिल्डिंग या पेड बे ऑपज़िट चार्ज पैदा हो जाता है खुली जगहों पर खड़े ना हो ध्यान रखें कि आसमान से गिरने वाली बिजली जमीन की ओर बढ़ते वक्त सबसे उची चीज से अपना संपर्क जोडती है और ऐसे में अगर आपके आसपास कुछ नहीं है तो बिजली सीधी आप पर गिर सकती है अगर एक ही जगह पर बहुत से लोग इकटा है तो फैल जाए ऐसे आपकी बिजली की चपेट में आने की संभावना कम हो जाएगी बिजली के खंबो और टावरों से दूरी बरते और किसी इमारत में शेल्टर ले अगर वहाँ बिल्डिंग नहीं है तो कार या किसी वाहर या कठोर परत वाली जगह के नीचे चले जाएग ओटो रिक्षा, बाइक, ट्रैक्टर या कोई भी खुली छट वाली गाड़ी बिजली गिरते वक्त बिलकुल भी सुरक्षित नहीं है अगर आप घर पर हैं तो खिड़कियों, दर्वाजों और बरामदे में ना जाए घर में किसी मेटल के पाइप को भी न चुए हाथ दोने या शावर का उप्योग ना करे बच्चों को बिजली के किसी भी उपकरण से दूर रखे अगर किसी पानी वाली जगा है तो तुरंत बाहर निकलने की कोशिश करे मुबाइल चार्ज या किसी अन्य उपकरण को प्लग करने के साथ उसका इस्तमाल बिलकुल ना करे अगर बिजली चली भी जाए तो भी इलेक्ट्रिक उपकरणो या स्विच को बार बार ना चुए मेटल के छतरी का इस्तमाल ना करे लकडी की हैंडल वाली चाते ही इस्तमाल करे और बिजली गिरने के 30 मिनिट तक सुरक्ष स्थान पर ही रहे यदि आकाशे बिजली चमक रही है और आपके सिर के बाल खड़े हो जाए या तवचा में जुरजुरी होने लगे तो फॉरण नीचे जुपकर कान बंद कर ले ये इस बात का संकेत है कि आपके आसपास बिजली गिरने वाली है यदि किसी व्यक्ति पर बिजली गिरती है तो फॉरण उसे किसी सुरक्ष स्थान पर ले जाए ऐसी व्यक्ति से दूरी बनानी की जरुरत नहीं है क्योंकि उस व्यक्ति के शरीर में बिजली का करंट नहीं रहता और उसे चुने से आपको करंट नहीं लग सकता है अगर कोई इनसान बिजली की चपेट में आता है तो सबसे पहले उसकी पल्स चेक करें यदि वो बेहोश है या अनकॉंशिस स्टेट में है तो उसकी मदद करने के लिए तुरंट अम्बिलन्स को बुलाए और जब तक अम्बिलन्स नहीं आती विक्टम को CPR देने की कोशिश करें स्टेटिस्टिक्स के मताबिक जिस हिसाब से भारत में हर साल हजारों लोग आकाशिय बिजली की चपेट में आ रहे हैं उसे ये पता लगता है कि अभी भी लोगों में लाइटनिंग को लेकर जागरुपता नहीं है इसलिए इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए लोगों में अवेरनेस फिलाए और बने रहे हैं जीन्यूस डिश्टिल के साथ